कक्षा सात, प्रश्नावली दो दशमलव एक, प्रश्न नंबर चार। एक आयताकार कागज़ की लंबाई बारह से ही एक बटे दो सेंटीमीटर और चौड़ाई दस से ही दो बटे तीन सेंटीमीटर है। आयत कागज़ का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो हमको लंबाई भी दे रखी है और चौड़ाई भी दे रखी है, हमें परिमाप इसका ज्ञात करना है। तो आयत की लंबाई और चौड़ाई दोनों हमको दे रखे हैं। परिमाप क्या होता है? दो ब्रैकेट लंबाई धन चौड़ाई, यानी दो बार लंबाई और दो बार चौड़ाई को हम जोड़ते हैं तो वो उसका परिमाप आता है। तो यहाँ पर हमने लंबाई लंबाई की जगह लंबाई का मान रख दिया बारह सही एक बटे दो और चौड़ाई की जगह रख दिया दस सही दो बटे तीन। तो यहाँ पे हो गया बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस बटे दो और इसका मान आ गया दस तीन तीस और दो बत्तीस बटे तीन। तो दो और तीन का लघुत्तम हमारा आ गया ये छः, छः में दो का भी भाग जाता है और तीन का भी भाग जाता है। तो दो का भाग छः में कितनी बार गया? दो का भाग छः में तीन बार, और तीन से पच्चीस को गुणा किया तो पच्चीस तिया पिचहत्तर। इसी प्रकार तीन का भाग छः में गया दो बार और दो से बत्तीस को गुणा किया तो ये आ गया चौंसठ। तो पिचहत्तर धन चौंसठ, पिचहत्तर और चौंसठ को जोड़ दिया तो हमारा आ गया एक सौ उनचालीस। बाहर से दो था और बटे में ये छः है ये, तो दो से हम छः को काट सकते हैं तो दो तिया छः, तो इसका आंसर हो गया एक सौ उनचालीस बटे तीन। अब ये विषम भिन्न है तो इसको हम मिश्र भिन्न में बना लेंगे। तो मिश्र भिन्न क्या हो गया इसका, तीन का भाग हमने एक सौ उनचालीस में दे दिया, तीन का भाग एक सौ उनचालीस में दे दिया तो कितनी बार गया, पूरा पूरा छियालीस बार गया और एक हमारा शेष बच गया। तो यानी ये हो गया छियालीस से ही एक बटे तीन सेंटीमीटर इस सवाल का आंसर। अब आते हैं हम पांचवें सवाल पे। पांचवा सवाल है कि दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी ई और आयत बी सी डी ई का परिमाप ज्ञात कीजिए, किसका परिमाप ज़्यादा है। इस चित्र में अब दो चीज़ें दे रखी हैं, ऊपर दे रखा है हमको त्रिभुज और नीचे दे रखा है आयत, दोनों का परिमाप ज्ञात करना है। तो त्रिभुज का परिमाप, त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग, तो पहले हम त्रिभुज का परिमाप निकाल रहे हैं। तो त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं, त्रिभुज की ये वाली भुजा हो गई इसकी पाँच बटे दो, ये दे रखी है इसकी तीन से ही तीन बटे पाँच, और ये भुजा दे रखी है दो से ही तीन बटे चार। तो हम तीन तीनों भुजाओं को पहले जोड़ रहे हैं। तो ये जोड़ लिया हमने पाँच बटे दो धन तीन से ही तीन बटे पाँच धन दो से ही तीन बटे चार। अब ये जोड़ तुम्हारे लिए छोड़ रहा हूँ मैं कि ये तुमने लघुत्तम लेके इसका जोड़ करना है, केवल जोड़ करना है और ये परिमाप निकल आएगा त्रिभुज का।
इसी प्रकार अब इसके नीचे आयत है, आयत है इसका B C D E, B C चारों भुजाएं यहाँ पे हो गई, तो परिमाप क्या हो गया, दो लंबाई धन चौड़ाई। लंबाई हमको ये दे रखी है दो से ही तीन बटे चार, यानी चार दूनी आठ और तीन ग्यारह बटे चार, और चौड़ाई दे रखी है सात बटे छः, और दो बाहर से ब्रैकेट के हमने लगाना है। तो इसको भी तुमने खुद कोशिश करना कि इन दोनों को जोड़ना है और बाहर से दो लगा दिया, इसका भी उत्तर आ जाएगा। सेम जैसे पहले सवाल में हमने परिमाप निकाला था ये ऊपर, इसी तरह तुम्हें ये सवाल भी जोड़ना है। चलिए आए आते हैं हम छठे सवाल पे। छठा सवाल है, सलील एक तस्वीर को किसी फ्रेम या चौखट में जड़ना चाहता है। तस्वीर सात से ही तीन बटे पाँच सेंटीमीटर चौड़ी है। चौखट में उचित रूप से जड़ने के लिए तस्वीर की चौड़ाई सात से ही तीन बटे दस सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं हो सकती। तस्वीर कितनी काट छाट करनी पड़ेगी, यानी फ्रेम में लगाने के लिए तस्वीर को हमें कुछ काटना पड़ेगा। वो कितना काटना पड़ेगा कि जो उसकी चौड़ाई में से हम उसे कम कर देंगे, और जितनी हमें काटनी है उससे हम कम कर देंगे। तो देखेंगे इसे कि तस्वीर की चौड़ाई जो थी हमारी, पहले जो चौड़ाई थी वो थी सात से ही तीन बटे पाँच। अब फ्रेम हमारे पास केवल सात से ही तीन बटे दस है, तो हमें तस्वीर कितनी काटनी पड़ेगी उतना हम उसमें से घटा देंगे। सात से ही तीन बटे पाँच में से हम सात से ही तीन बटे दस घटा देंगे। तो इसको घटाने के लिए मिश्र भिन्न से विषम भिन्न बन गई सात पंजे पैंतीस और तीन अड़तीस बटे पाँच, और इधर बन गया दस सत्ते सत्तर और तीन तिहत्तर बटे दस। अब पाँच और दस दो संख्या हमारे पास, पाँच और दस का लघुत्तम, दस में दोनों का भाग जा रहा है, पाँच का भाग गया दस में दो बार, तो दो से फिर हमने अड़तीस को गुणा किया तो ये आ गया छिहत्तर। दस का भाग दस में एक बार गया, उससे तिहत्तर को गुणा किया तो तिहत्तर आ गया, तो ये हमारे पास आ गया छिहत्तर माइनस तिहत्तर, यानी इसका उत्तर हो गया तीन बटे दस, यानी इतना हमें तस्वीर को काटना पड़ेगा। अब आते हैं हम प्रश्न नंबर सात पे। सातवां सवाल है, ऋतु एक सेब का तीन बटे पाँच भाग खाया ऋतु ने और शेष भाग उसके भाई सोमू ने खाया, किसका हिस्सा ज़्यादा था और कितना ज़्यादा था? तो ऋतु ने सेब का तीन बटे पाँच भाग खाया, एक सेब का, तो ऋतु ने खा दिया तीन बटे पाँच भाग, तो शेष कितना बचा? भाग पूरा सेब हमारा होता है एक, एक का मतलब एक बटे एक, उसे हम पूरा मानेंगे, या दो बटे दो, तीन बटे तीन, पूरे को हम हमेशा उतने बटे उतना ही लिखते हैं। तो ये सब सपोज करो एक बटे एक सेब एक था, तो तीन बटे पाँच भाग ऋतु ने खा दिया, तो शेष कितना बचा? तो एक में से हमने तीन बटे पाँच घटा दिया। हम सीधे भी कर सकते हैं पाँच कम पाँच में से तीन कम कर दिया दो बटे पाँच, या इसका लघुत्तम ले लिया हमने पाँच, एक पंजे पाँच, पाँच कम पाँच, और फिर तीन यहाँ पे आ गया। तो इसको हम किसी भी तरह से कर सकते हैं। तो ये आंसर आ गया। तो दो बटे पाँच भाग उसके भाई ने खाया। अब ज़्यादा किसने खाया, ऋतु ने या उसके भाई ने? तो हमारे पास दोनों का हर समान है, तो इसलिए जिसका अंश बड़ा है वो बड़ा हो गया, यानी तीन बटे पाँच भाग बड़ा हो गया। तो ये कितना और कितना बड़ा है ये भी सवाल में था कि कितना ज़्यादा खाया, तो तीन बटे पाँच में से हमने दो बटे पाँच घटा दिया, फिर हर समान है तो सीधे घट गया एक बटे पाँच भाग उसने ऋतु ने ज़्यादा खाया। अब आते हैं हम प्रश्न नंबर आठ पे। प्रश्न नंबर आठ है, माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य सात बटे बारह घंटे में समाप्त किया। वैभव ने तस्वीर में रंग भरने का कार्य तीन बटे चार घंटे में समाप्त किया। तो किसने ज़्यादा समय कार्य किया? अब दोनों ने अलग अलग किया है। तो माइकल ने किया सात बटे बारह घंटे में और वैभव ने किया तीन बटे चार घंटे में। तो हमें जब तक उसके हर समान नहीं होंगे हमें नहीं पता कि कौन सा कम है और कौन सा ज़्यादा है। तो इसके लिए हमने बारह और चार का एलसीएम ले लिया, दोनों संख्याओं का जिसमें भाग चला जाए पूरा पूरा तो बारह में चला जाता सीधे, तो बारह आ गया यहाँ पे। बारह का बारह में भाग एक बार गया, एक से सात को गुणा किया तो ये आ गया सात। चार का भाग बारह में तीन बार गया, तीन से तीन को गुणा किया तो ये आ गया नौ, यानी एक का भाग आया सात और एक आया नौ। तो अब हमारा एक हो गया सात बटे बारह और एक हो गया नौ बटे बारह। तो इसमें बड़ा कौन सा आया, नौ बटे बारह। नौ बटे बारह मतलब दूसरे वाले का, दूसरा वाला यानी ये। तो वैभव ने ज़्यादा समय खर्च किया। अब कितना ज़्यादा समय खर्च किया, तो नौ बटे बारह में से सात बटे बारह घटा दिया हमने, हर समान है तो सीधे सीधे आ गया नौ ऋण सात बराबर दो बटे बारह। उसको हमने छोटी बिन में बना दिया तो ये हो गया दो एकम दो, दो छके बारह। ये इस प्रकार से ये प्रश्नावली खत्म हो गई।